So hello friends, welcome to my channel. और इस वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूं कि अगर आप लाइव स्ट्रीमिंग करना चाहते हो अपने मोबाइल के थ्रू तो कैसे वो आप कर पाओगे। तो इस वीडियो के अंदर जो है मैं आपको फुल डिटेल्स देने वाला हूं कि अपने मोबाइल से जो है अगर आप कोई भी नया चैनल स्टार्ट करना चाहते हो गेमिंग का, तो कैसे आप PUBG वगैरह खेल सकते हो अपने मोबाइल से और काफ़ी सारी जो है लाइव स्ट्रीमिंग्स कर सकते हो। तो इस वीडियो को एंड तक देखना ताकि आपको हर एक डिटेल जो है पता चल जाए। साथ में मैं कहना चाहूँगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये है मेरा चैनल ड्रोन टेक के नाम से, आप अगर सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा यूट्यूब पर, तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना और बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि जो भी नई नोटिफिकेशन आएगी आपको सबसे पहले मिल जाएगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक भी कर देना। So let's start the video. तो अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हैं अपने फ़ोन से। तो बहुत ज़्यादा चीज़ों की आपको रिक्वायरमेंट नहीं है। एक तो आपको मोबाइल चाहिए अपना, मोबाइल जो है दस से बारह हज़ार का भी होगा तो भी चल जाएगा काम आपका, और उससे ऊपर होता है तो भी और अच्छी बात है। बाकी अगर आप आईफोन से करना चाहते हैं लाइव स्ट्रीमिंग, जैसे मेरे पास है आईफोन सिक्स एस, तो इससे भी आपका काम चल जाएगा। आपको जो है चार्जिंग पर लगाना पड़ेगा अपने फ़ोन को पूरे टाइम और आप जो है गेमिंग कर सकते हैं, क्योंकि ये जो फ़ोन है गर्म हो जाएगा काफ़ी ज़्यादा गेमिंग करते टाइम। बाकी अगर आप एंड्रॉयड फ़ोन से करते हैं तो आज के टाइम के हिसाब से एंड्रॉयड फ़ोन आपके लिए काम चला देगा। इसके अलावा आपको जो है एक हेडसेट चाहिए, यानी कि ईयरफोन्स की ज़रूरत होगी। तो कोई भी आप ईयरफोन ले सकते हैं, तीन सौ से चार सौ रुपये के, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कितने के हैं, उससे कम के भी हैं तो भी कोई ज़रूरत नहीं है। एक नॉर्मल ईयरफोन या हेडसेट जो है आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा एक इंटरनेट कनेक्शन जो है वो अच्छा होना चाहिए, तभी आपकी लाइव स्ट्रीमिंग जो है स्मूथ तरीके से हो पाएगी। अगर आप ये सोचते हैं कि आप जो है जियो से लाइव स्ट्रीमिंग करेंगे या फिर अपने एयरटेल के नेटवर्क से, फ़ोन के नेटवर्क से, यानी कि जो है अगर आप लाइव स्ट्रीमिंग करने की सोचेंगे तो शायद आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। यहाँ पर मैं जो है बिल्कुल आपको सच्चाई बता रहा हूँ, यहाँ पे आप मैं आपको जो है डीमोटिवेट नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन ये जो सच है वही मैं आपको बता रहा हूँ। तो अगर आप लाइव स्ट्रीमिंग करना चाहते हो तो इंटरनेट की स्पीड जो है वो भी बहुत ज़्यादा मैटर करती है, वरना आपका फ़ोन चाहे कितना ही अच्छा हो, लेकिन अगर स्ट्रीमिंग अटकना शुरू हो जाएगी एक बार तो फिर यूट्यूब पर जो है दिक्कत आ सकती है, या ट्विच पर जिस पे भी आप जो है लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं गेमिंग गेम की, तो वो थोड़ा सा अटकना शुरू हो जाता है। तो अगर ये सारी रिक्वायरमेंट्स आपकी फुलफिल हो रही है तो फिर आप जो है आगे की प्रोसेस अब देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना है प्ले स्टोर के ऊपर, मैं आपको अच्छे से बता देता हूँ। प्ले स्टोर पर आपको जो है जाना है, मैं इसको जूम कर देता हूँ। प्ले स्टोर पर जाने के बाद जो है आपको यहाँ पे सर्च करना है ऑमलेट आर्करेड या ऑमलेट ऐप आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको जो है ऊपर ही ऊपर दिखाई दे जाएगा ऑमलेट आर्करेड। इस ऐप को जो है आपको डाउनलोड कर लेना है। मैं इसको अपडेट भी कर लेता हूँ हाथों हाथ, ताकि आपको जो है पता चल जाए। तो इस ऐप को जो है आपको डाउनलोड कर लेना है। ऑमलेट ऐप और स्क्रीन रिकॉर्डर ये सब लिखा रहेगा, लाइव स्ट्रीम गेम्स, इस तरह से जो है आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी रेटिंग की बात करें तो 4.3 की रेटिंग आपको मिल जाती है इसके अंदर। सबसे अच्छा और सबसे स्टेबल जो है ये एप्लीकेशन है अगर आप मोबाइल के थ्रू लाइव स्ट्रीम करना चाहते हैं। अवेलेबल तो और भी एप्लीकेशन है, लेकिन मुझे ये जो है ज़्यादा स्टेबल लगती है और एप्लीकेशंस के हिसाब से। तो इसको जो है आपको डाउनलोड कर लेना है। साथ में अगर आप PUBG ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है तो उसका अपडेट चेक कर लेना कि उसका अपडेट तो नहीं आया हुआ है, नहीं तो बीच में जो अपडेट आ जाएगा। इसको आप ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो कुछ इस तरह का जो है इंटरफेस आएगा। आपको जो है अपना लॉगिन कर लेना है। सबसे पहला काम आपको यही करना है। तो आपको जो है लॉगिन कर लेना है सबसे पहले। जैसे और जो भी लोग लाइव स्ट्रीम कर रहे होंगे गेम्स की, वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगी। तो इस तरह से आप और लोगों की भी लाइव स्ट्रीम जो है यहाँ पर चेक कर सकते हैं। साथ में ही आपको जो है लॉगिन का यहाँ पर राइट साइड में ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से जाकर के आपको अपना जीमेल जो अकाउंट है उसको लॉगिन कर लेना है। अब लॉगिन करने के बाद जो है आप आगे का क्या प्रोसेस है उसको मैं आपको बता देता हूँ। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर जो है आपको लाइव का भी ऑप्शन दिख रहा है और प्लस का भी ऑप्शन दिख रहा है। तो प्लस के ऑप्शन पर हम एक बार क्लिक करके देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एडिटर का ऑप्शन आता है, जैसे आप अपने गेम प्ले को एडिट करना चाहते हैं, कोई भी कम्युनिटी का पोस्ट डालना चाहते हैं, जैसे इस ऑमलेट एप्लीकेशन के अंदर भी कम्युनिटी बनी हुई है गेमिंग की, तो उस पर आप पोस्ट डाल सकते हैं। ऑफलाइन रिकॉर्ड करना चाहते हैं अपने गेम्स को, जैसे आप कोई नया चैनल बना रहे हैं तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहता है कि आप ऑफलाइन गेम को रिकॉर्ड करके जो भी आपकी किल्स वगैरह हैं उनको आप डाल दें तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है नए चैनल के लिए। फिर धीरे धीरे जब आपके सब्सक्राइबर बढ़ जाएँ तो आप लाइव भी कर सकते हैं। और अगर आप लाइव ही डायरेक्ट खेलना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, लाइव के ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे आप लाइव के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो कुछ गेम्स और एप्लीकेशंस आपको दिखाई दे जाएगी। तो यहाँ से हम PUBG के ऑप्शन पर जो है क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको दिखेगा एक तो ऑमलेट का मेंबरशिप है, अगर प्लस वाला आप लेना चाहते हैं तो उसको कर सकते हैं ऑन। साथ में ही आपको कुछ और भी ऑप्शंस दिखाई देते हैं, जैसे फेसबुक पर भी आप अपने लाइव स्ट्रीम को डालना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं फेसबुक के थ्रू। तो आपकी जो लाइव स्ट्रीम है वो आपको फेसबुक पर भी दिखाई देगी। आप चाहते हैं कि अपने यूट्यूब चैनल पर, जैसे मेरा चैनल है ड्रोन टेक, तो उसको मैं ऑन कर दूंगा तो मेरे ड्रोन टेक पर जो है मेरी लाइव स्ट्रीम दिखाई देगी मुझे। तो इस तरह से मैं मल्टीपल ऑप्शंस को भी जो है ऑन कर सकता हूँ, या फिर आप सिर्फ फेसबुक पर या फिर एक यूट्यूब पर किसी भी एक को ऑप्शन को भी आप जो है ऑन कर सकते हैं। ट्विच का भी ऑप्शन आता है इसके अंदर आपको, तो वहाँ के ऑप्शन को भी जो है आप इनेबल कर सकते हैं। जिस पर भी आप खेलना चाहते हैं उस ऑप्शन को इनेबल कर दीजिए। जैसे आप यूट्यूब पर खेलना चाहते हैं तो यूट्यूब को ऑन कर दीजिए यहाँ से। तो इस तरह से जो है आपको इस ऑप्शन को इनेबल करने के लिए आपको अपना यूट्यूब अकाउंट जो है इससे जोड़ना पड़ेगा। वो ऑप्शन आपको दिख जाएगा, जैसे ही आप इस पेज पर आएंगे अपने आप आपको ऑप्शन दिख जाएगा वो वाला। जैसे आप लॉगिन कर लेंगे अपने यूट्यूब अकाउंट को, उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद जो है कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पर जो है आप अपना टाइटल डाल सकते हैं, जो भी आपका टाइटल है PUBG live या जो भी आप डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। ये आपका डिस्क्रिप्शन पेज हो जाएगा, जो भी आपका डिस्क्रिप्शन देख रहे हैं, जैसे आप कौन से मोबाइल से गेम खेल रहे हैं या फिर आप कौन सा जो है स्कोप यूज़ करते हैं, क्या-क्या फीचर्स आपने इंस्टॉल कर रखे हैं, किसके साथ खेल रहे हैं, डिस्कॉर्ड आईडी, वो सब चीज़ें आप यहाँ पर डाल सकते हैं। इसके अलावा स्ट्रीम की जो सेटिंग्स है उनको भी आप सेट कर सकते हैं कि आपको डू नॉट डिस्टर्ब मोड चाहिए ताकि आपके जो मैसेज वगैरह हैं आपको स्क्रीन पर दिखाई नहीं देंगे, या माइक्रोफोन ऑन रखना है नहीं रखना है वो भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। आप अपना गेम जो है गैलरी में भी सेव कर सकते हैं। इस तरह के ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं और स्ट्रीम की क्वालिटी आप कैसी रखना चाहते हैं वो भी सेट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर बात करें एडवांस सेटिंग के अंदर, तो इसके अंदर आपको जो है कोई मॉडरेटर रखना है या फिर कोई इवेंट पहले से ही आपको सेट करके रखना है तो वो चीज़ें भी आप जो है इससे कर सकते हैं। बाकी कुछ सेटिंग्स ऐसी होती है जो एडवांस लेवल की होती है, तो वो आप अगर ना ही करें तो ये अच्छा है। स्ट्रीम आप डिले करना चाहते हैं या फिर नहीं, 10 से 15 सेकेंड या कितना टाइम आप जो है डिले रखना चाहते हैं वो भी आप सेट यहाँ से कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो है काफ़ी सारे अदर ऑप्शंस भी आपको दिखते हैं, जैसे कि आप कोई डिज़ाइन रखना चाहते हैं, ऊपर आपका नाम लिखा हुआ है और नीचे कुछ भी आप टाइप कर सकते हैं, जैसे मैंने लाइक शेयर सब्सक्राइब लिख रखा है, या कुछ भी आप और भी चीज़ें जो है डाल सकते हैं। अलग-अलग तरह के जो है आपको डिज़ाइन मिल जाते हैं, कोई भी आप जो है रख सकते हैं, ऐसा कुछ फिक्स नहीं है, जो भी आपको पसंद आता है आप जो है अपने हिसाब से डिज़ाइन को जो है रख सकते हैं। तो इस तरह के कुछ मनी वाले हैं और ज़्यादातर फ्री आपको मिल जाते हैं। तो इस तरह से जो है आप सेट भी कर सकते हैं अपने स्ट्रीम के अंदर। तो ये एक ऑप्शन आपको मिल जाता है। इसके अलावा अगर बात करें वाटरमार्क की, तो वाटरमार्क आप अपना कस्टम लगा सकते हैं, लेकिन ये जो है ऑमलेट प्लस वालों के लिए होता है, जैसे आपका जो लोगो है वो साइड में आपको शो होता रहेगा। इसके अलावा शील्ड इमेज करके भी ये ऑप्शन होता है, ये भी ऑमलेट प्लस वालों के लिए है। तो जैसे ही आप अपनी सारी सेटिंग्स को कर लेंगे, आप जो है अपनी स्ट्रीम को स्टार्ट यहाँ से कर सकते हैं। जैसे ही स्ट्रीम को स्टार्ट करेंगे तो आपकी जो लाइव स्ट्रीम है वहाँ पर शो होना शुरू हो जाएगी। इस तरह से 3 2 1 लिखा आएगा और आपकी जो लाइव स्ट्रीम है स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको बस स्टार्ट नाउ पर क्लिक करना है और आपकी जो वो आपका जो गेम है वो स्टार्ट हो जाएगा यहाँ से। तो आई होप आपको ये जो पूरा प्रोसेस है ये समझ में आ गया होगा। मैंने उसको कैंसिल कर दिया तो मेरी लाइव स्ट्रीम अभी नहीं स्टार्ट करी है मैंने। बाकी आप चैट्स वगैरह जो है यहाँ से भी पढ़ सकते हैं। जैसे ही आप अपने चैट्स को जो है पढ़ना चाहते हैं तो आपको साइड में जो है मैसेज का ऑप्शन दिख जाएगा। तो इस तरह से आप जो है कर सकते हैं अपने गेम को सेट पूरा और आप livestream कर सकते हैं। आप अपने ईयरफोन्स कनेक्ट कर लीजिए और उसके बाद जो है आप अपनी livestream कर सकते हैं आराम से। तो मैं जो फ़ोन यूज़ करता हूँ वो है Realme X2 Pro। इससे ही ज़्यादातर जो है मैं गेमिंग करता हूँ और livestream वगैरह करता हूँ। बाकी अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है इस एप्लीकेशन से रिगार्डिंग या फिर इस वीडियो से रिगार्डिंग तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और भी अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, सुझाव है तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी हमको बता सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरा इंस्टाग्राम की आईडी है ड्रोन टेक्निकल के नाम से, वहाँ पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video. Bye bye.